हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे दो कच्चे आलू से बहुत ही tasty nasta. तो ये दो कच्चे आलू को हमने छिलके उतार के अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। उसके बाद ये ग्रेटर ले लेंगे और इसमें जो मोटी वाली जाली होती है तो इसको कद्दूकस कर लेते हैं। तो अच्छे लंबे लंबे से एकदम बढ़िया लच्छे निकल के तैयार होंगे ये। तो ऐसे करके हम पूरे या दोनों आलूओं को कद्दूकस कर लेते हैं। तो ये हमने दोनों आलूओं को कद्दूकस कर लिया। उसके बाद हमने ये साफ़ पानी में धो के तीन चार बार इसे रख देंगे। गैस में एक पैन रख देंगे। पैन गर्म होने पे हम एक चम्मच इसमें रिफाइंड ऑयल डाल रहे हैं। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। उसके बाद थोड़ा सा हम हींग डाल रहे हैं। तो और हमें कुछ भी नहीं डालना है इसमें। हींग को थोड़ा सा चटकने देंगे। उसके बाद जो आलू था उसको हमने छन्नी में निकाल के रख लिया था, तो बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें। तो इसे डाल देंगे और हल्का सा इसे भून लेंगे हींग के साथ, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो गैस को हम हाई पे रखेंगे और थोड़ा सा इसे भून लेते हैं ऐसे करके। उसके बाद इसमें हम पानी डाल लेंगे। तो ये डेढ़ कप पानी हम इसमें डाल रहे हैं। तो आप किसी कटोरी या उससे नाप के लिए बना लें और नाप के ही डालें और हल्का सा नमक डाल लेंगे। इसे भी मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद इसे हम ढक लेंगे। तो तीन मिनट के लिए, चार मिनट के लिए हम इसे ढक के पका लेंगे लो फ्लेम पे। तो ये तीन चार मिनट हो गए हैं। तो आलू भी हमारे अच्छी तरह से कुक हो गए हैं। तो ये आप देखिए, ये आलू के जो लच्छे हैं एकदम से टूट रहे हैं, तो अच्छी तरह से पक गए हैं ये। उसके बाद हम क्या करेंगे कि एक कप सूजी हम ले रहे हैं, तो जिससे हमने डेढ़ कप पानी लिया था उसी से हम उसी कप से हम एक कप सूजी ले रहे हैं और इसे सूजी को अच्छी तरह से ये आलू के लच्छों में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कोई भी लम्स ना रहे इसलिए अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो ऐसे और गैस को हम लो पे ही रखेंगे इस टाइम पे और अच्छी तरह से इसे डो, जैसे डो बनता है वैसे बना लेंगे। आप कभी भी कुछ अच्छा टेस्टी खाने का मन करे, कुछ बाहर से खाने का मन करे तो आप ऐसे बना के बच्चों के लिए बना सकते हैं। बहुत ही tasty nasta बनता है ये। उसके बाद थोड़ा सा मसाले डाल लेते हैं। तो थोड़ा सा साबुत जीरा डाल रहे हैं, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्ची डाल सकते हैं और थोड़ा सा धनिया की पत्तियां डाल लेंगे। तो ज़्यादा मसाले हम बिल्कुल भी इसमें यूज़ नहीं करेंगे। आप चाहे तो मसाले अपनी जो आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं।
तो हम इतने ही मसाले इसमें डाल रहे हैं। तो ये बन के तैयार हो गया है। उसके बाद हम इसे रख देंगे दस दस मिनट के लिए, ढक के रख देंगे। पाँच दस मिनट जो भी रखेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसे ऐसे ही भाप में रहने देंगे। तो उसके बाद पाँच दस मिनट हो गए थे तो हम इसे थाली में ले रहे हैं। तो हल्का सा ठंडा होने देंगे इसको। तो ऐसे ही ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। तो ये ठंडा हो गया है तो थोड़ा हम इसे अच्छी तरह से मसल लेंगे। तो ये बिल्कुल डो बन के तैयार हो जाएगा। तो ये आप देखिए सॉफ्ट सा डो बन के एकदम तैयार हो गया है। हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और ये थोड़ा थोड़ा सा ले लेंगे और ऐसे गोल बना लेंगे। तो इसको हम हल्का सा ऐसी शेप दे रहे हैं, चकोर टाइप की। तो आप चाहें तो इसकी गोल टिक्की बना सकते हैं या अपने हिसाब से आप कोई भी शेप इसमें दे सकते हैं। तो हम ऐसे ही इसको बना रहे हैं तो ऐसे ही बना के सारी तैयार कर लेंगे। तो ये हमने सारी बना के तैयार कर दी है। इधर हमने तेल गरम करने रख दिया था। तो तेल अच्छा तेज़ गरम होना चाहिए जब हम इसे डालें तो अच्छा तेज़ गरम हो तेल। अगर तेल ठंडा होगा तो ये फट जाएंगे, इसलिए तेज़ तेज़ तेल में ही इनको बनाएं। और जितने भी कढ़ाई में आएंगे उतने हम डाल लेते हैं। और थोड़ी देर बाद हम थोड़ी देर तक इसे छेड़ेंगे नहीं, थोड़ी देर बाद हम इसे पलट लेंगे। तो हल्का हल्का कलर इसमें आने लग गया है। तो ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में ही। खाने में तो और भी टेस्टी लगते हैं, आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। और ये हमने दो चार बार उलट पलट करके अच्छे करारे बना लिए। उसके बाद हम निकाल लेंगे इनको, थोड़ा सा साइड में रोक लेंगे। और जितने हमारे पास और बचे हुए हैं वो भी हम ऐसे ही बना लेंगे। तो एक बार का हम ये डालते हुए फिर से दिखा रहे हैं, जो हमारे पास बचे हुए हैं वो भी हम गरम-गरम तेल में डाल देते हैं। आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं। तो ये आप देखिए सारा ही बना के हमने तैयार कर दिया है। तो आप इसे चटनी के साथ या सॉस के साथ खा सकते हैं। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। Thank you.